तो माय डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में बहुत बड़ी अपडेट लेकर आ चुका हूँ आप लोग के लिए। एक तरह से गुड न्यूज़ रहने वाली है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने अपना चॉइस फिलिंग कर दिया है और कोर्सेज को लॉक कर दिया है, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे जो हैं चाहते हैं कि हमारा वो अनलॉक हो जाए। अनलॉक यानी देखिए बहुत से बच्चे होंगे जिन्होंने चॉइस को फिल किया होगा, उसके बाद लॉक कर दिए हैं वो, है ना, लेकिन बाद में पता चलता है कि उसमें दो चार प्राइवेट कॉलेज ऐड हो गए हैं बाय मिस्टेक, है ना, या फिर बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने चॉइस तो लॉक कर दिया है लेकिन वो कुछ और भी कोर्सेज़ को उसमें ऐड करना चाहते हैं। तो क्या आप लोग कर सकते हैं? जी हाँ, अवश्य आप लोग कर सकते हैं। तो देखिए मैंने एक स्टूडेंट का, ध्यान से देखना है, मैंने एक स्टूडेंट का चॉइस फिलिंग किया हुआ था, ठीक है, और उस चॉइस फिलिंग में मैंने काफ़ी सारे कोर्सेज़ ऐड किया था, लेकिन उनका कहना था कि सर देखिए मैंने इनका चॉइस फिलिंग किया था तो मैंने ए एन एम और जी एन एम दोनों चॉइस को फिल किया हुआ था, लेकिन इनका कहना था कि सर मुझे लैब टेक या एक्सरे ये सब भी जो है सर आप ऐड कर दीजिए। तो मैंने कहा ठीक है, ऐड हो जाएगा। तो देखिए आज की ये वीडियो इसी पर आधारित रहेगी, यानी अगर आप लोग अपना अनलॉक करके फिर से उसमें ऐड करना चाहते हो, यानी देखिए चॉइस लॉकिंग स्टेटस लॉक दिखा रहा होगा आपको, ठीक है, चॉइस लॉकिंग स्टेटस लॉक दिखा रहा होगा, लेकिन अगर आप अनलॉक करके फिर से कोर्सेज़ को ऐड करना चाहो या प्राइवेट कॉलेज हटाना चाहो तो कर सकते हो। कैसे? तो देखिए आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा चॉइस अनलॉकिंग, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम चॉइस को अनलॉकिंग वाले पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है after unlocking you will be allowed to make the modification in your field choice, your previous lock choice later become invalid, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि आपका जो प्रीवियस लॉक चॉइस था वो इनवैलिड माना जाएगा अगर आप लोग इसमें सुधार करते हो। तो आइए हमको सुधार की ही ज़रूरत है, तो आपको क्या करना है, I agree to unlock my choices, तो इस पर करना है क्लिक। अब इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपसे वही पासवर्ड पूछेगा जो पासवर्ड आपको मिला होगा, ठीक है। तो वही पासवर्ड आइए हम लोग डाल लेते हैं। तो देखिए हमने पासवर्ड डाल लिया है। अब यहाँ पे हम यस अनलॉक पे क्लिक कर देते हैं, यानी यहाँ पर हम अनलॉक कर रहे हैं। अनलॉक किस लिए कर रहे हैं? ताकि हम लोग और भी उसमें कुछ कोर्सेज़ को ऐड कर सकें, है ना। देखिए शायद गलत हो गया, एक बार फिर से हम लोग पासवर्ड को डालेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाल लिया है। अब यस अनलॉक पे क्लिक कर देंगे। अनलॉक किस लिए कर रहे हैं भाई हमको, क्योंकि इसमें और भी कोर्सेज़ को ऐड करना है, ठीक है। तो यस अनलॉक पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे अब फिर से ओटीपी जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, ठीक है। तो चलिए अब ओटीपी आपको यहाँ पे डालना होगा। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग अनलॉक चॉइस वाले पे क्लिक करेंगे और और भी कोर्सेज ऐड करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो अभी देखिए हमारा जो चॉइस लॉकिंग स्टेटस है ये अनलॉक बता रहा है, इट मीन्स हम इसमें और भी कोर्सेज ऐड कर सकते हैं, यानी मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब फिर से चॉइस लॉकिंग पे जाना है, ठीक है। तो चॉइस लॉकिंग पे जाने के बाद देखिए मैंने आपको कहा था, जैसे मैंने इनका जीएनएम और एएनएम पहले दिया हुआ था, लेकिन इनका कहना था कि सर यहाँ पे जो है हमको लैब टेक, ओटी असिस्टेंट ये सब भी कर दीजिए। तो अब यहाँ से मैं फिर से जो है चॉइस फिलिंग पे जाऊँगा, ठीक है, चॉइस फिलिंग पे जाऊँगा, ठीक है। और इसके बाद जो है यहाँ पे लैब टेक वगैरह भी मैं सेलेक्ट कर दूँगा, ठीक है। यहाँ से देख सकते हो लैब टेक, जितने भी लैब टेक के हैं इन सभी को मैं ऐड कर देता हूँ। तो इसके बाद जो है फाइनली लैब टेक भी मैंने कर दिया। अगर आप लोग चाहो तो ओटी भी कर सकते हो, आपको जो मन है, है ना। अगर आप इसमें एडिटिंग करना चाहो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे save and go to home वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और इसके बाद अब देखिए पहले 99 कॉलेजेस मैंने सेलेक्ट किए हुए थे, लेकिन अब देखिए 126 हो गया, यानी पहले जो था 99 था एएनएम और जीएनएम को मिलाकर, लेकिन अब 126 हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है सर, अब इसके बाद आपको यहाँ पे चॉइस को लॉक कर देना है फिर से। तो चॉइस लॉक पे क्लिक करना है। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे 126 हो गया। अब I agree to lock my कर देना है, ठीक है। तो इस पर क्लिक कर देना है। और फिर से जो है आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना है, ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो आइए यहाँ पर मैंने पासवर्ड डाल लिया है। अब यस लॉक पे मैं कर दूंगा क्लिक, ठीक है। अब जो है हम लोग इसको फाइनली लॉक कर रहे हैं, ठीक है। लॉक करने के बाद यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, आपको ओटीपी डालना होगा। उसके बाद जो है मैं आपको फिर से प्रिंट आउट निकाल के दिखा दूँगा। तो आइए अब इसके बाद जो है हम लोग ओटीपी डाल देते हैं। तो आइए ओटीपी जो है हम यहाँ पे ओटीपी डाल लेते हैं। तो ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे लॉक को जो है चॉइस कर देना है, लॉक को लॉक कर देना है चॉइस को, ठीक है। अब यहाँ से फाइनली देखिए आपका चॉइस लॉकिंग स्टेटस फिर से लॉक हो गया है। और अब यहाँ पे फिल चॉइस जो है 126 हो गया, पहले 99 था, ठीक है। अब यहाँ से जो है आप लोग प्रिंट आउट निकाल लीजिए, यानी प्रिंट लॉक्ड चॉइस, इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे, ठीक है। तो आइए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि पहले 99 कॉलेज का क्या था, प्रिंट था एक, लेकिन अब जो है इसमें मैं दिखाऊंगा आपको कि कितने कॉलेजेस को मैंने फिर से ऐड किया है, वो सारा टोटली आपको शो होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ को मैंने कर लिया है डाउनलोड। और अब देखिए यहाँ पे देखिए पहले 99 कॉलेज था, ठीक है, पहले 99 कॉलेज था, लेकिन अब देखिए पहले जीएनएम और एएनएम ही था, लेकिन बाद में मैंने इसमें मॉडिफिकेशन करके देख सकते हो यहाँ पे मैंने, आप लोग देख सकते हो गाइस, यहाँ पे मैंने लैब टेक्नीशियन, ओटी वगैरह सब डाल दिया है, ठीक है। चलिए, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।